हाई दोस्तों आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे स्टोकों का जिनका हम बॉटम बनते हुए देख रहे हैं आज के ट्रेडिक सेशन में और जैसे हमारा भी हुथा कि 23rd से लेके 26 अगस्त तक बॉटम बन जाएगा तो सबसे इंपोंटेंट आज ये देखना है हमें कि आज जो विकली ब्रेकडाउन नहीं हो रहे हैं आज और कल विकली ब्रेकडाउन लेवल को होल्ड कर लते हैं और पिछले कई दिनों से लेकिन अभी भी ट्रेडिंग के दो घंटे बाकी है आज मॉर्णिंग में अभी अपडेट दे रहा हूं आप लोगों को लाइब मार्केट में तो सबसे इंपोर्टन थिंग कि 369 विकली ब्रेकडाउन लेवल है मिन्स इसके नीचे की क्लोजिंग इस अपते का नहीं होना चाहिए स्टार्टिंग फेज में मिन्स आज मंडे और खल टूज दे दो ट्रेडिंग सेशन है इस अपते का विकली ब्रेकडाउट ब्रेकडाउन के लिए एक मेजर सपोर्ट है विकली 369 है और नीचे अगर यह टूट भी जाता है तो इस मंद का मैक्सिम डाउन होना अगर होल्ड हो जाता है विकली ब्रेकडाउन नहीं होता है ब्रेकडाउट नहीं हुआ ब्रेकडाउन भी होल्ड हो जाता है तो कहीं नहीं निचले लेवल से बाउन्स आने के पूरे-पूरे असार हो सकते हैं तो आप LIC आउसिंग फाइनस पर ध्यान दे सकते हैं सेकेंड लूपिन पर बिल्कुल ध्यान दे सकते हैं 960 के ऊपर जैसे सश्टिंग करेगा एक बड़ी तेजी 100 रुपे की तेजी कम से कम आएगा जहां से तूटा है उसका कम से कम 50% आएगा अब यह तोड़ा सा खराब हो चुका है इस इस रेंज का जो फाइनल बोटम बने जरूर जो उपरी लेवल पर फसे हैं उनको जरूर इस स्टॉप को देखना चाहिए सेकेंड आर्बीयल बैंक में भी 156 तक का मुझे एक अच्छा कासा सपोर्ट दीख रहा है 156 156 और विकली ब्रेग्डान 159 है 159 अगर होल्ड हो जाता है आज और कल तो अच्छा कासा एक बाउंस बैक 10 रुपए से 20 रुपए की बाउंस बैक आ सकता है लेकिन बजार में मैं बोलिस नहीं हूं लेकिन वाटम फिसिंग सोट टर्म के लिए दो या एक हफते के ट्रेंड के लिए देखा जा सकता है और लॉंग टर्म के लिए ऐसे स्टॉकों को एकुमलेट करने में कोई अर्ज नहीं है तो आप इन इस्टॉकों को देख सकते हैं अर्बी एल बैंक एलाएसी आउसिंग फाइनेंस अनुलुक इन यह तीन इस्टॉक ऐसे हैं इस गिरावट में खरिदारी की खरिदारी की जा सकते हैं सेकर्ड फिंग मैंने निफ्टी का भीव दिया था मिला इकली ट्रेंड एनालिसिस में मैंने क्लियर कट सटर्डे कल मॉर्णिंग में संडे में क्लियर कट भीव जो दिया था उसी भीव पर मार्केट रियक्ट कर रहा है और यह ट्रेंड हमने बहुत पहले बोल दिया था एक मीना पहले बोला गया था कि 23rd और 26 अगस्त तक ब आएगी इंडेक्स में अभी भी ट्रेंड रिवर्सल नीचे के तरफ नहीं हुआ है और बहुत जल्दी एक अच्छा कासा इंडेक्स में भी रिवर्सल होने वाला है कहीं ऐसा ऐसा ना हो कि मंत के इंड में एक हाई लगे निफ्टी में भी और फिर बजार वहां से फिर से अगर खड़ारी कर रहे हैं तो सौट टम कर नजडिया से खड़ दिये या लॉंग टम कर नजडिया है हर डीप पर अगर आप बाइंड कर सकते हैं अगर देखा जाएगा आने वाले एक साल में बहुत सारे स्टॉक बॉटम तो बना रहे हैं और भी गिरता है तो अगर देखा जाल के लिए वह कहीं न कहीं सेल और राइज वाले श्टॉक है उसका भी मैं स्पेसल मेंबर्स जोन में इस हफते का एक ट्रेंड उपर के आ जाने के बाद मैं सौट के लिए मैं उन श्टॉकों का चैन करूंगा और उसका पूरी तरीके से एनालिसिस करूंग का मेंबर्स जोन के लिए तो यह एक छोटा सा ओवर्वीव था सुबह मॉर्णिंग में मेंबर्स को भी अप्डेट नहीं कर पाया और एक वीडियो के माध्यम से मेरा जो अभी तक का वीव है यहाँ पे बाई ओन डीप का स्टेटजी है वो हम यूज कर रहे हैं तो इसी के देखिए में दो घा देखिए अईटतन के लिए पन्टन यहाँ था रशल्डेश पाला प्लाट हुआ के लिए हैं जो प्लाट है तो तो यहाँ अग्गार। यहाँ उखिए प्लाट हैं खुआ है जे यहाँ वीडियो उते टारत एंड़ हैं झालीए देखिते। झालीव